आपने तो देखा होगा कि आज मैध्य प्रदेश में कैसी सरकार चल रही है मेरे क्याल से 225 महीनों की सरकार है और 2.500 घुटाले है 18 साल से सरकार चल रही है 22,000 घुशनाएं की है मंदला जबलपुर की जो सड़क है 10 साल से बन रही है दस साल से पहले चार लेन की बन रही थी अब दो लेन की बन रही है लेकिन दस सालों में बना नहीं पाया है वही मैं कहा रही डंग से नहीं बनी है यहां की सड़क की तो यह स्थिति है कि गट करीजी जो मंत्री हैं जो सड़क बनवाते हैं उनको आकर माफी मांगनी पड़ी आपके सामने, ये बात है, आप सोचिए, इतने सारे घोटाले बच्चों के पोशन में घोटाला, मिद्डे मील में घोटाला, सर्विशिक्षा और भ्यान में घोटाला, स्कॉलर्शिप में घोटाला, भरती परीक्षाओं में घोटाला, तो बच्चों का भविश्य क्या है, आप बताएए बहन आप ऐसे कर रही हैं, क्या भविश्य है, आप अपनी बच्चों के लिए मेहनत करती हैं कि नहीं, मेहनत करती हैं, मेहनत से उनका पालन पोशन करती हैं, तमाम दुनिया भर की समस्याय होती हैं, लेकिन माबाप क्या चाहते हैं, कि बच्चों का परवरिश बच्चे आगे बढ़ें लेकिन आपको अंधकार ये अंधकार दिख रहा है जब आपके स्कूल में पोशन पर घोटाला हो रहा है जब स्कॉलर्शिप पर घोटाला है जब भरती की परीक्षाओं में घोटाला है तो बिचारा नौजवान करे क्या स्कूल करता है पढ़ाई क करता है अच्छे अच्छे अंक भी लाता है आगे जाकर फीज भरता है टूशन करेगा भरती परीक्षा के लिए तैयारी करेगा बिचारा माबाप कभी-कभी भगधर से बाहर भी भेज देते हैं दूर कहीं पर टूशन सेंटर में किसी शहर के अंदर की जा बिटा पढ़ ले अच्छा भविष्य बनेगा और फिर क्या होता है उसमें घोटाला हो जाता है हर स्थर पर घोटाला तो बिचारा परीक्षा देता है परीक्षा में पास भी हो जाता है लेकिन नियुक्ती नहीं होती क्योंकि घोटाला हो जाता है सब कुछ बंद हो जाता है तो जब अगली व्यापम का जो घोटाला हुआ यहां पता नहीं कितने लोग मर गए उसमें किसी ने इंक्वाइरी जांच तक भी नहीं कराए और वही सरकार चली जा रही है चली जा रही है मा नर्मदा पे घोटाला मा काल में घोटाला मंदिर में जो मूर्तियां लगाई हैं उस पर भी घोटाला तो ठक नहीं गए हो आप ठक गए हो ठक गए हो ना